गुड इवनिंग दोस्तों, आज हम लोग CBSE के क्लास टेंथ Social Science का map work के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। इस map work के वीडियो के अंदर लगभग लगभग सारे के सारे Map Questions यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो ज्योग्राफी हो, राइट। अ, इससे पहले भी मैंने एक मैप का वीडियो बनाया हुआ है जिसमें वो टर्म वाइज है, टर्म फर्स्ट टर्म टू में, जो उस टाइम 2021-22 के सेशंस में अलग-अलग, अ, जब सब्जेक्ट का अलग-अलग चैप्टर्स वाइज होता था तब उस टाइम के वीडियोस उसमें हैं। आज हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो, अ, पहले हिस्ट्री आएगी, फिर उसके बाद ज्योग्राफी आएगी, और उसमें किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, वो हम लोग इसमें डिस्कशन करने वाले हैं। आपके, अ, फ़ायदे के लिए और प्लस आपके सपोर्ट के लिए मैं यही, अ, जो स्लाइड्स है वो आपको प्रोवाइड कर दूंगा इसी डिस्क्रिप्शंस के लिंक के अंदर, ठीक है। So without wasting time start करते हैं। और ये अभी जो आप, अ, मैप का क्वेश्चन शो कर रहा है, ये हिस्ट्री का चैप्टर थर्ड जो नेशनलिज्म इन इंडिया है उस चैप्टर के क्वेश्चन है। अब इसमें सबसे पहले क्वेश्चन आते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशंस। अब इस इंडियन नेशनल कांग्रेस में सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि the place where Indian National Congress sessions was held in 1927। अब 1927 में देखा जाए तो सबसे पहले था मद्रास। तो कहाँ पे है मद्रास आपका? तो मद्रास आपका है यहाँ पे, इस जगह पे। ये जो आपको पॉइंट शो हो रहा है रेड कलर का, ये इस जगह पे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इससे पूछा जाता है the place where Indian National Congress session was held in September 1920। September 1920 का पूछा हुआ है तो ऑब्वियसली कोलकाता आएगा इसमें, ठीक है। और कोलकाता कहाँ पे? ये कोलकाता इस जगह पे शो हो रहा है, राइट। थर्ड क्वेश्चन इसमें शो कर रहा है कि the place where Indian National Congress sessions was held in December 1920, तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा नागपुर। और वो नागपुर महाराष्ट्र में, तो यहाँ पे ये प्रिंट आउट करेंगे हम लोग। ये चीज़ आपकी प्रैक्टिस की है, विदाउट प्रैक्टिस ये कुछ नहीं है। ये आप एक बाजार से खाली मैप ले आइए और इसके बारे में पूरा देख लीजिए, और एक बार वीडियो देखने के बाद आप उसको सारा बिना देखे इस क्वेश्चन को सॉल्व आउट कीजिए, ठीक है। ये एक तरह का गेम हो गया था कि इससे क्या तुम्हारे 5 मार्क्स की पूरी तैयारी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the place where Indian National Congress session was held in 1927। अब 1927 में कौन कौन से हुए थे? मद्रास, उसके बाद हुए थे, अ, ये सेकंड, वो वापस रिवीजन हो गया आपका, कोलकाता, उसके बाद हो गया क्या हो गया, थर्ड पॉइंट क्या है, नागपुर। जो नागपुर कहाँ पे, ये नागपुर यहाँ पे, ठीक है। नाउ अब आगे आपके जो भी गांधी जी ने सत्याग्रह मूवमेंट्स किए थे उसके बारे में क्वेश्चंस। ये जो सामने आप स्लाइड्स देख रहे हो इसके अंदर ये सारे सत्याग्रह मूवमेंट्स हैं जो गांधी ने किए थे और इस तरह के बोर्ड के क्वेश्चंस आते हैं। अब किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ये इस तरह के। नंबर 1 कि movement of indigo plantations, indigo, indigo plantations की बात करें तो चंपारण बिहार है। तो चंपारण बिहार कहाँ पे है? ये यहाँ पे इस जगह पे पॉइंट आउट कर रहा है चंपारण बिहार। हम लोगों को यही मार्क करना है, चंपारण एंड बिहार दोनों को जिस तरह से ब्रैकेट में लिखा है एज इट इज ऐसे कैसे।
नेक्स्ट है पीशान सत्याग्रह। अब पीशान सत्याग्रह किधर होता है? अहमदाबाद में, खेड़ा गुजरात में हुआ। तो खेड़ा गुजरात किधर है? ये इस साइड में खेड़ा गुजरात है। काफ़ी बच्चे उसको नीचे ले आते हैं, नीचे लाने से वो रॉन्ग हो जाएगा तो प्रॉपर नहीं हो पाएगा और नंबर आपको कट जाएँगे। कॉटन मिल वर्कर सत्याग्रह ये हुआ था आपका अहमदाबाद गुजरात में, और ये कहाँ पे है? ये इस जगह पे एकदम खेड़ा के जस्ट पास में लेफ्ट हैंड साइड में है अहमदाबाद। उसके बाद आता है जलियांवाला बाग इंसिडेंट कहाँ हुआ था? ऑब्वियसली सबको पता है कहाँ हुआ था, तो वो कहाँ पे, वो है अमृतसर पंजाब में। अब ये कहाँ पे, ये इस जगह पे देखो, ये इस, ये जो मार्क है इस जगह पे। उसके बाद आ गया calling of the non cooperation movement. अब calling of the non cooperation movement कहाँ हुआ था? ये चौरी चौरा नामक जगह पे हुआ। और चौरी चौरा कहाँ है? यूपी के अंदर। ये यूपी कहाँ है? ये इस जगह पे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ? Civil disobedience movement. Civil disobedience में कहाँ हुआ? डांडी गुजरात के अंदर, जो आपने नमक सत्याग्रह बोलते हैं, ये डांडी इस जगह पे शो हो रहा है, राइट। अब इसके सारे पॉइंट्स एक साथ मैप में बताए जा रहे हैं। See Champaran number two, Kheda, right, number three Ahmedabad, ठीक है। उसके बाद अमृतसर, ये अमृतसर, उसके बाद चौरी चौरा मूवमेंट जो यूपी में है, राइट, एंड देन उसके बाद डांडी गुजरात, <coughs> सॉरी, ठीक है। अब ज्योग्राफी के रिसोर्स एंड डेवलपमेंट में से कौन कौन से, सबसे पहले आती है मेजर सॉल्ट टाइप्स। अब मेजर सॉल्ट टाइप्स में इस तरह के, अब ये मैप आपके बुक में भी है, ठीक है। उसके बाद आता है वाटर रिसोर्सेज चैप्टर में से। अब वाटर रिसोर्सेज चैप्टर में से जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है वो मेजर डैम्स, जिसमें Salal, multipurpose projects, Bhakra Nangal, and then Tehri, and then Ratna Sagar, Rana Sagar, Sardar Sarovar dam, Hirakud dam and Nagarjuna Sagar dam, Tungabhadra, ये सारे। देखो ये पहला सलल है, सलल कहाँ पे देख लो, जम्मू कश्मीर के अंदर, और कहाँ मार्क किया, इस जगह के ऊपर मार्क किया, ठीक है। ये वेरी वेरी मोस्ट है, आने का चांसेस है। और ये दूसरा ये भाखड़ा नांगल है, ये आने का चांसेस है। अब भाखड़ा नांगल किधर की तरफ है? हिमाचल प्रदेश की तरफ है। तो हिमाचल प्रदेश किधर है? ये हिमाचल प्रदेश इस साइड की तरफ शो कर रहा है, राइट। नेक्स्ट आपका तेहरी, तेहरी डैम कहाँ पे? उत्तराखंड में। और उत्तराखंड कहाँ शो हो रहा है? ये इस जगह पे शो हो रहा है, ठीक है। ये अच्छे से माइंड में डाल दो, ये जिस तरह से ये पूछा जाए ना वो वेरी वेरी मोस्ट है और आपको यही इसी तरह से मार्क करना है। नेक्स्ट आपका राणा प्रताप सागर डैम, और वो भी राजस्थान के अंदर। राजस्थान में किस जगह पे? ये इस जगह पे राणा प्रताप सागर डैम। सरदार सरोवर डैम गुजरात के अंदर है, ये गुजरात में यहाँ पे शो हो रहा है, जो हम लोगों ने डांडी मार्क किया था वहाँ पे। फिर आ गया हीराकुंड उड़ीसा के अंदर, तो हीराकुंड इस जगह पे शो हो रहा है। फिर आपका आ गया नागार्जुन सागर जो तेलंगाना के अंदर है, जो हम लोगों ने यहाँ पे शो किया तेलंगाना के अंदर, राइट। उसके बाद आ गया तुंगभद्रा जो कर्नाटका में है, और ये तुंगभद्रा किधर है? ये इस जगह पे कर्नाटका में, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट एक साथ सारे आ गए सलल, ये देखिए सलल, एंड देन उसके बाद भाखड़ा नांगल जो हिमाचल प्रदेश की तरफ है, और फिर आ गया तेहरी जो उत्तराखंड की तरफ है, फिर आ गया हमारा ये राणा प्रताप, राइट। एक साथ सारे शो हो रहे हैं ताकि आपका रिवाइज हो जाए। सरदार सरोवर गुजरात की तरफ, and then Orissa Hirakud, right, and then Nagarjuna Sagar, right, और उसके बाद तुंगभद्रा, ठीक है गाइस।
आई होप सो आपको यहाँ तक पूरा क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं ज्योग्राफी के चैप्टर फोर की, जिसका नाम है एग्रीकल्चर। इसमें major areas of rice and wheat पूछा जाता है, largest major producer states of sugar cane, tea, coffee, rubber, cotton and jute, इन सब के बारे में पूछा जाता है। ये सारी प्रैक्टिस के लिए आपकी ज्योग्राफी की बुक के अंदर सब कुछ है, ठीक है। आई होप सो आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा। सी, ये है मेजर एरिया जहाँ पे राइस ग्रो होता है, ठीक है। और इसमें से कोई भी आपको दो या तीन लर्न करने, ज़्यादा इतने वो नहीं है, क्योंकि इसमें मेजर मेजर ही पूछे जाते हैं और आपको दो या तीन लिखते हैं। शुगर कैन ये मोस्ट है, अब इसमें उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में यहाँ पे ग्रो होता है। उसके बाद चाय जो आसाम में है, आपको भी पता है ये आसाम में यहाँ पे। कॉफ़ी ऑब्वियसली कर्नाटका में ज़्यादा अच्छी होती है, राइट। उसके बाद रबर, रबर केरला के अंदर होता है, ठीक है। एंड देन उसके बाद कॉटन, कॉटन महाराष्ट्र में होता है, ठीक है। और उसके बाद जूट, जूट जो है वो वेस्ट बंगाल में होता है, राइट। अब इन सबका कॉम्बो पैक, मतलब इस साथ सारे सारे स्टेट देखना चाहें तो शुगर कैन, उसके बाद आपका टी, एंड देन उसके बाद आपका कॉफ़ी, एंड देन उसके बाद आपका आ गया रबर, राइट, एंड देन उसके बाद आ गया कॉटन, उसके बाद आ गया आपका जूट। ये सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो गई, ठीक है। फिर आता है हमारा मिनरल्स वाले चैप्टर से, जिसमें ये आयरन और माइंस, मयूरभंज, दुर्ग, बेटा, बलदिया, बेलारी एंड कुदरमुख। देखो मयूरभंज आयरन माइंस उड़ीसा के अंदर, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, मयूरभंज हर बार पूछा जा गया है। दुर्ग पूछा गया है जो छत्तीसगढ़ की तरफ है, जो यहाँ पे इशारा कर रहा है इस जगह पे। उसके बाद बेल्दिया जो Chhattisgarh again, right, and then उसके बाद बेलारी चित्रदुर्गा की तरफ जो कर्नाटका में है। देन उसके बाद कुदरमुख जो यहाँ पे इस जगह पे शो कर रहा है कर्नाटका की तरफ, राइट। अब ये सारे माइंस एक बार देख लो, देखो उड़ीसा, मयूरभंज यहाँ पे, ये अच्छी तरह से माइंड में डाल देना कि इस जगह पे है ये, क्योंकि ये आने का चांसेस है, और एक दुर्ग छत्तीसगढ़ आने का चांसेस है, ठीक है। उसके बाद आप आके बेल्दिया जो छत्तीसगढ़ की तरफ है, ठीक है। उसके बाद आगे बेलारी कर्नाटका में, एंड देन उसके बाद हम लोग आगे कुदरमुख कर्नाटका की तरफ। ये सारे इसके आयरन और माइंस है। उसके बाद कोल माइंस जो रानीगंज और बोकारो के अंदर है, ये वेस्ट बंगाल जो यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है, रानीगंज, एंड देन बोकारो झारखंड जो यहाँ पे आपको शो कर रहा है, बोकारो झारखंड, ठीक है गाइस। देन तालचेर, तालचेर उड़ीसा के अंदर है, उड़ीसा इधर की तरफ है, ये तालचेर अच्छे से माइंड में देखना। और नेवली, ये हर बार नेवली एग्जाम में पूछा जाता है तमिलनाडु की तरफ जो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपका आता है, ये एक साथ सारे आगे जो मैंने आपको बता दी। फिर आता है आपका ऑयल फील्ड्स डिगबोई, डिगबोई आसाम के अंदर है, जो ये आसाम को यहाँ पे शो हो रहा है। देन नहा, नहारटिका जो आसाम है, ये इतना मोस्ट नहीं है जितना बॉम्बे हाई मोस्ट है, राइट। और बॉम्बे हाई में अरेबियन सी में नियर मुंबई के पास में यहाँ पे इस जगह पे शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है अंकलेश्वर जो यहाँ पे, फिर कलोल गुजरात के अंदर है। अंकलेश्वर और कलोल दोनों एक वेरी वेरी मोस्ट है, आने का चांसेस है ऑयल फील्ड्स के अंदर, ठीक है। पावर प्लांट्स, पावर प्लांट्स में सबसे पहले आता है नमरूप जो आसाम के अंदर है। सिंगरौली पूछा ही जाता है, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएगा सिंगरौली। और रामागुंडम ये तेलंगाना की तरफ है जो इस तरफ से शो हो रहा है, इस तरह के इसमें क्वेश्चंस आते हैं। फिर आपका आता है न्यूक्लियर पावर प्लांट। अब ये न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है, अब इसमें आपका न्यूक्लियर पावर प्लांट नरोरा जो है वो उत्तर प्रदेश में जो यहाँ पे शो हो रहा है। देन ककरापारा गुजरात जो यहाँ पे खाकरापारा, ये लास्ट 2018 और 20 के अंदर लगातार पूछा गया न्यूक्लियर पावर प्लांट का, तो इसको अच्छी तरह से माइंड में डाल देना, वेरी वेरी मोस्ट है। उसके बाद तारापुर जो महाराष्ट्र में, बच्चे अक्सर इस तारापुर को छत्तीसगढ़ में डाल देते हैं जो रॉन्ग हो जाएगा, तो आपको तारापुर अच्छे से ध्यान रखना, ये महाराष्ट्र के अंदर है। कालपाकम, इसके बारे में भी क्वेश्चन आते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट में जो तमिलनाडु के अंदर है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट में, ये सारे के सारे एक साथ बता दिए, ये नरोरा हो गया, देन ये गुजरात हो गया, ठीक है, खाकरापारा, देन ये महाराष्ट्र हो गया, एंड देन कालपक्कम हो गया जो तमिलनाडु की तरफ है, राइट। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से बात करें तो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जो मुंबई में है, इंदौर में है, सूरत में है, कानपुर में है, एंड देन कोयम्बटूर में है, ठीक है। इन सबको एक बार पूरी सीरीज से देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे, Mumbai, right, Indore, right, and then third Surat, ठीक है, वेरी इजी है ये, कानपुर, इसलिए मैं फटाफट लेना हूँ इसको, देन कोयम्बटूर, राइट। उसके बाद हम लोग बात करते हैं आयरन एंड स्टील प्लांट्स की, जो दुर्गापुर, बोकारो, जमशेदपुर, भिलाई, ये सारे इंपॉर्टेंट है, विजयनगर एंड देन सेलम। अब ये कहाँ कहाँ पे एक बार शो कर लेते हैं। दुर्गापुर जो यहाँ पे छत्तीसगढ़ की तरफ है, एंड देन बोकारो ऑल्सो ये यहाँ पे, जमशेदपुर, ठीक है, उसके बाद भिलाई, ये सारे आसपास ही हैं, लेकिन यहाँ भिलाई की तरफ अच्छी तरह से ध्यान रखना, यहाँ भिलाई के बारे में क्वेश्चन आता है और बच्चे अक्सर बोकारो की तरफ डाल देते हैं जो रॉन्ग हो जाएगा। विजयनगर जो कर्नाटका की तरफ है, एंड देन उसके बाद सलेम, राइट, एंड उसके बाद हम लोग आते हैं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के चैप्टर में से software technology park, very very most important question है लोग, जिसमें नोएडा, नोएडा के बाद गांधीनगर, फिर मुंबई, then Pune, Hyderabad, Bangalore, Chennai and Thiruvananthapuram, ये सारे हमारे हैं जो नोएडा, नोएडा के अंदर यूपी जो हमारे यहाँ शो कर रहा है, गांधीनगर जो गुजरात जो यहाँ पे शो हो रहा है, राइट, और उसके बाद पुणे महाराष्ट्र, ये मुंबई एंड देन पुणे, ये भी महाराष्ट्र की तरफ आसपास ही शो हो रहा है, हैदराबाद आंध्र प्रदेश में एंड बेंगलुरु जो यहाँ पे कर्नाटक की तरफ शो हो रहा है, ठीक है गाइस। उसके बाद हम लोग बात करें ये चेन्नई तमिलनाडु की तरफ एंड देन तिरुवनंतपुरम केरला की तरफ, राइट। एक साथ इसके सारे मैप देख लो, ये सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है, ठीक है।
आई होप कि आपको यहाँ तक तो ये पूरी क्लियर हो गई। अब हम बात करते हैं life line of national economy, जो ज्योग्राफी का सबसे लास्ट चैप्टर है। इसमें मेजर पोर्ट्स के बारे में पूछते हैं, जिसमें कांडला, मुंबई, मोरमागो, न्यू मैंगलोर और कोची के बारे में। ये सारे उसके कांडला, मुंबई, मोरमागो, न्यू मैंगलोर और कोची के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट तूतीकोरन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, हल्दिया, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट मेजर पोर्ट्स के बारे में पूछे जाते हैं, जिसमें खास तौर से विशाखापट्टनम, तूतीकोरन और हल्दिया के बारे में पूछे जाता है, ठीक है। तूतीकोरन कहाँ पे? गुजरात के अंदर। हल्दिया कहाँ पे? वेस्ट बंगाल के अंदर। फिर आते हैं हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है राजा सासी, जो अमृतसर में, राइट। और फिर आता है आपका Chennai, very very most, and then उसके बाद पूछा जाता है Rajiv Gandhi, and then last में इंपॉर्टेंट पूछा जाता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का कोलकाता के अंदर। कहाँ कहाँ पे उसको एक बार लोकेट करते हैं? अमृतसर पंजाब, दिल्ली इंदिरा गांधी और मुंबई छत्रपति शिवाजी, राइट। चेन्नई के अंदर मीनाम्बक्कम जो नाम है इसका, and then Netaji Subhash Chandra Bose Kolkata में, हैदराबाद के अंदर जो एयरपोर्ट है वो राजीव गांधी के नाम से जानते हैं, राइट। तो ये था आपका पूरा Map Questions, राइट। पूरा का पूरा एक साथ पूरी सीरीज के अंदर आपको मैप के क्वेश्चंस को बताया गया। आई होप कि आपको यहाँ तक काफ़ी कुछ सम, सुननो समझ में आया होगा, राइट। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, राइट। किसी नीडी पर्सन को ये ज़रूर सब्सक्राइब करें और उनको बोलें कि आगे तीन लोगों को भेजें। आई होप सो कि आपका एक वीडियो एक लाइक मुझे और ज़्यादा मोटिवेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो सेशन होगा वो हमारे नेक्स्ट चैप्टर की तरफ होगा, जो नेशनलिज्म इन यूरोप, एंड साथ साथ में मैं कुछ ऐसे ट्रिप एंड ट्रिक भी देता रहूँगा जिसमें आपको बहुत ही ईजी गोइंग में समझ में आ जाए, एंड देन कुछ लाइफ स्किल्स के पार्ट भी इसमें मैं शेयरिंग करने वाला हूँ बहुत जल्दी, ठीक है। सो गाइज आज के लिए इतना बहुत है, थैंक यू सो मच। ये फिफ्टीन मिनट्स का वीडियोस आपको बहुत ही सपोर्ट करेगा और बहुत वैल्यूबल आपको देगा। एक बार फिर से thank you, take care, bye.